मोमोज हो या चौमिन, पास्ता हो या फ्राइड राइस, पत्ता गोबी इन सभी चीजों में सबसे जरूरी चीज है। आपको अपने यूट्यूब चानल किड्नी ट्रीट्मेंट में इस बात की जानकारी देंगे कि किड्नी रोग्यों के लिए पत्ता गोबी कैसी है। पर किड्नी के मरीजों को इस बात को ध्यान में रखना होगा कि उन्हें इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर से एक बार सरहा जरूर लेनी चाहिए। पत्ता गोबी में पानी की सही मात्रा होती है जिसका सेवन आपकी किड्नी को अंदर से साफ रखने में मदद करता है। इससे आपकी बाडी में गंदगी जमा नहीं होती और किड्नी साफ रहती है और किड्नी अपना काम ठीक तरह से कर पाती है। पत्ता गोबी में अन्थोसाननिन पॉलिफिनॉल होता है जो आपके पाचन को ठीक रखता है। इसके साथ ही पत्ता गुबी में fiber की सही मात्रा होती है जो आपको पेट की परिशानी से दूर रखती है पत्ता गुबी में breastendern नाम का पौशक तथव होता है जो आपकी body में cancer cells को बढ़ने नहीं देता जिससे आप cancer जैसे गं भी रोख से दूर रहते हैं अगर आप पत्ता गूबी का सेवन करते हैं तो ये आपकी आखों के लिए ठीक होता है इसमें लिूटिन और जैकसितिन होता है जो आपकी आखों की रोशनी को ठीक रखता है वाइटमिन सी से भरपूर पत्ता गूबी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाय रखती है जिससे आपकी बॉड़ी स्वस्थ रहती है और आप कम बीमार पड़ते हैं वजन कम करने के लिए पत्ता गूबी काफी फायदेमंद मानी जाती है पत्ता गूबी में फाइबर सही मात्रा में होता है जो आपको पेट की परिशानी से दूर रखता है पेट के अलसर की समस्या को दूर करने के लिए पत्ता गूबी काफी फायदेमंद है हाट को स्वस् आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है और जब आप डाबिटीज से दूर रहते हैं तो इससे आपकी किड्नी भी अपना काम ठीक से कर पाती है पत्ता गोबी में कई तरह के पौशक तत्व मौजूद होते हैं जो आपके घाव भरने, दान्त और हड्यों को मजबूत रखने में मदद करते हैं कोलेस्टरोल को कम करनी के लिए पत्ता गोबी काफी फायदे मंद है वो भी साथ से दस दिन में सिरफ एक बार तो आज के लिए बस इतना ही, उमीद आपको हमारी दीवी जानकारी पसंद आई होगी अगर आप किड्नी की समस्या से परिशान है, तो हमें वाट्साप के माध्यम से संपर कर सकते हैं हमारा नंबर स्क्रीन पर मौजूद है अब मैं आप से विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊंगी एक नए विशे के साथ तब तक के लिए नमस्कार